Hello aspirant, how are you? I hope you people are doing well. Hard work never brings fatigue, it brings satisfaction. It means अगर आप हार्ड वर्क करते हैं, अगर आप अपने लक्ष्य में लगे हुए हैं, तो ये आपको थकान नहीं देगी बल्कि एक सेटिस्फैक्शन देती है। ये लीडर्स के द्वारा बोली गई है। तो आप देख सकते हैं, आप हार्ड वर्क करने से कभी भी पीछे नहीं हटिए, सदैव लगे रहिए, आपको लक्ष्य की प्राप्ति जरूर होगी। चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, आज के प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं जो नया प्रश्न है आज का वो क्या है। तो आज का जो प्रश्न है वो हम देखेंगे, कंसीडर द फॉलोइंग एनिमल्स। तो पहला जो एनिमल है वो है सी काऊ, दूसरा जो है शी हॉर्स है और तीसरा जो है सी लॉयन है। तो कहा जा रहा है कि इसमें से कौन सा ममल है वो आपको पहचानना है। तो ऑप्शन दिया है option one, option one and three, option two and three और या फिर ऑल। तो यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट सही है वो आपको चूज करना है और कमेंट सेक्शंस में ज़रूर बताएं, इसकी डिटेलिंग आपको कल ज़रूर दी जाएगी। दूसरा जो क्वेश्चंस मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का डाला हूँ, UPSC के द्वारा पूछा हुआ है, ये ध्यान रहे यहाँ पे वही क्वेश्चन डालता हूँ जो UPSC के स्टेटमेंट बनते हैं और क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ताकि उसकी अच्छे से प्रैक्टिस भी हो और एक आइडियाज हो कि क्वेश्चंस किस प्रकार से बनते हैं और किस तरीके से क्वेश्चंस को डील भी करी जाती है, वो भी यहाँ पे बताया जाएगा। तो an amendment to the constitutions of India can be initiated by the introductions of bill in the Lok Sabha only. तो जो भी हम कॉन्स्टिट्यूशंस में अमेंडमेंट करते हैं लोकसभा बिल में ही केवल पेश किया जा सकता है बिल, तभी अमेंडमेंट होगा, ऐसा बोला जा रहा है। दूसरा स्टेटमेंट देख लेते हैं, if such an statement seeks to make changes in the federal character of the constitution, the amendment also require ratifications by the legislature of all state of India. तो अगर आप फेडरल स्ट्रक्चर को कोई चीज़ चेंज कर सकते हैं, करने के लिए सोच रहे हैं, संघवाद को सोच रहे हैं कि चेंज करना है, तो आपको स्टेट से भी मंजूरी लेनी पड़ेगी, ऐसा बोला जा रहा है। तो इसमें बोला जा रहा है कौन सा कथन सही है ये बताइए। तो पहला स्टेटमेंट है वन, दूसरा स्टेटमेंट बोला जा रहा है ओनली टू, और तीसरा स्टेटमेंट बोला जा रहा है वन एंड टू, और चौथा स्टेटमेंट ये बोला जा रहा है कि इनमें से कोई भी नहीं। तो कौन सा सही है कमेंट सेक्शंस में इसका आंसर जरूर लिखें ताकि आपकी प्रैक्टिस बनी रहे। आगे बढ़ते हैं और जो पिछले दिन क्वेश्चंस पूछे गए थे उसकी यहाँ पे आपको आंसर दी जाएगी। तो in the index of eight core industry which one of the following is given highest weightage. तो किसको हाईएस्ट वेटेज दी गई है यहाँ पे यही क्वेश्चन पूछा गया है और इसकी डिटेलिंग आपको मैं अभी दूंगा। तो एट कोर इंडस्ट्री क्या होता है वो भी हम देखेंगे कि जो प्रमुख इंडस्ट्री है वो कौन-कौन सी है और इसमें हाईएस्ट वेटेज किसका है। तो पहला ऑप्शन दे रहा है कोल प्रोडक्शन, दूसरा दे रहा है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन और तीसरा दे रहा है फर्टिलाइजर प्रोडक्शन और चौथा दे रहा है स्टील की प्रोडक्शन। तो इनमें से कौन सा सही है? तो सबसे पहले मैं आपको ये स्लाइड दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए एट कोर इंडस्ट्री की जो अभी रिसेंटली एकदम तत्काल न्यूज आई है उसके आधार पे हम इस क्वेश्चंस को डील करेंगे। तो सबसे ज़्यादा वेटेज यहाँ पे किसको दी जा रही है? तो देखिए कोल को दी जा रही है मात्र 10.33 परसेंटेज, क्रूड ऑयल को दी जा रही है 8.98 परसेंट, नेचुरल ऑयल गैस को दी जा रही है वो 6.88 परसेंटेज। अब बात आती है पेट्रोलियम रिफाइनरी प्रोडक्ट की, तो इसकी वेटेज 28.4 परसेंट है। तो इसकी जो वेटेज है वो हाईएस्ट है, ये याद रखिएगा। उसके बाद फर्टिलाइज़र की जो आ रही है वेटेज वो 2.63 परसेंट, स्टील की जो आ रही है 17.92 परसेंट, सीमेंट की जो आ रही है वेटेज वो 5.37 परसेंट है और इलेक्ट्रिसिटी की जो है वो 19.85 परसेंट। ये इम्पॉर्टेंट है, आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस UPSC ने आपको देखे हैं, आप अभी बना चुका है, तो स्टेट पीसीएस भी इससे कई बार क्वेश्चंस पूछ चुके हैं। तो कहीं भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे आप, वहाँ से क्वेश्चंस इसके बन ही जाते हैं। और ये मार्च के आंकड़े हैं, अभी रिसेंटली मैंने पीआईबी से उठाए हैं। तो ये सारी चीज़ों में इंक्रीज में इंक्रीमेंट हुई है 14.8 परसेंट ये 2022 और 23 के सेशंस में। यहाँ पे कुछ 2.8 परसेंट का क्रूड ऑयल में डिक्लाइन हुआ है, यहाँ पे नेचुरल गैस में 2.8 परसेंट की बढ़ोतरी भी हुई है। पेट्रोलियम रिफाइनरी प्रोडक्ट की बात करी जाए तो 1.5 परसेंट का इसमें भी इंक्रीमेंट हुआ है। फर्टिलाइजर की बात करी जाए तो इसमें भी 9.5 परसेंट जो है वो बढ़े हैं चीज़ें। स्टील की भी प्रोडक्शंस बढ़ी है, तो जाहिर सी बात है ये कोर इंडस्ट्री की प्रोडक्शंस बढ़ती है तो देश की इकॉनमी अच्छी मानी जाती है। सीमेंट का प्रोडक्शन 0.8 परसेंट डिक्लाइन हुआ है। इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन भी 1.8 परसेंट डिक्लाइन हुआ है। तो ये चीज़ें याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, किसका डिक्लाइन हुआ है और किसका बढ़ रहा है, ये क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो कम्युलेटिव इंडेक्स में 1.7 परसेंट यहाँ पे चीज़ें क्रूड ऑयल की बढ़ी हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या है तो पेट्रोलियम सबसे ज़्यादा वेटेज रखता है। तो अब देखते हैं यहाँ पे पेट्रोलियम है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पेट्रोलियम है नहीं है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा वेटेज किसकी है, तो यहाँ पे रिफाइनरी के बाद सबसे ज़्यादा वेटेज आ जाती है किसकी, इलेक्ट्रिसिटी की। तो option B is the right answer. ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पे देख लेते हैं which can be the impact of excessive inappropriate use of nitrogenous fertilizer in agriculture. तो एक्सेसिव यूज जो है वो क्या इम्पैक्ट करता है agriculture में, वो यहाँ पे देखेंगे। तो proliferation of nitrogen fixing micro organism in soil can occur. तो जो नाइट्रोजन फिक्सिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो सॉइल में बढ़ सकते हैं। Increase in the acidity of soil can take place, तो सॉइल की एसिडिटी भी बढ़ सकती है। यहाँ पे leaching of the nitrate to the ground water can occur, तो जो आप फर्टिलाइज़र डाल रहे हैं वो ग्राउंड वाटर में भी जा सकता है। तो ये कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, ये चीज़ें बताई जा रही हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे proliferation of the nitrogen fixing micro organism in soil, ये भी बढ़ सकता है, इंक्रीज हो सकता है एसिडिटी और लीचिंग इन द ग्राउंड, ये चीज़ें होती ही हैं। तो ये आंसर आपको यहाँ पे मिला। आगे बढ़ते हैं, जो न्यूज़ आई है उस चीज़ के बारे में हम देखेंगे। यहाँ पे बात करी जा रही है कि जो आप देख सकते हैं, अ, लीचिंग की, तो जो ये लीचिंग है एक्सेसिव नाइट्रोजन का, वहाँ पे इसका क्वेश्चन है। तो जी हाँ, ये ग्रो करेगी। अ, केमिकल अगर जो भी, अ, यूज करते हैं फर्टिलाइज़र के रूप में पेड़ पौधे को उगाने के लिए, हम लोग, अ, अपने ग्रेन्स को उगाने के लिए, तो वो कहीं ना कहीं एक्सेसिव जो भी फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल हम लोग कर रहे हैं वो पानी के, अ, वाटर टेबल के अंदर लीचिंग हो रही है। तो वाटर टेबल से नीचे जाके वाटर को पॉल्यूट कर रही है और बहुत सारे, अ, चीज़ों को इम्पैक्ट कर रही है। और ये रिसाइकल होती है, पुनः हमारे पास ये पानी आती है, जिसके कारण हम लोग भी इससे प्रभावित हो रहे हैं। तो ये नाइट्रोजन जो है एक प्रकार से ये चीज़ों को इम्पैक्ट कर रही है और कहीं ना कहीं एक, अ, ओजोन लेयर तक भी ये चीज़ें पहुंचती हैं और इम्पैक्ट करती हैं। तो excess nitrogen contribute to the increase formation of ground level ozone. तो ग्राउंड लेवल ओजोन में ये फॉर्मेशन करती हैं किसकी, ओ थ्री, जो कि पॉइजनस होता है, पॉइजनस गैस है एक प्रकार से। समानता ओ थ्री जो है ओजोन लेयर ये में ये पाया जाता है, लेकिन ग्राउंड लेयर में भी इसकी प्रोडक्शन शुरू हो जाती है, इसकी स्टेबिलिटी शुरू हो जाती है अगर ये चीज़ें रिसीड करके जाती हैं कहाँ पे, वाटर टेबल के नीचे। और डेड जोन भी क्रिएट कर सकती हैं, जिसके कारण बहुत सारी प्रॉब्लम होती है एक्वेटिक लाइफ को, और स-, अ, वहाँ पे वो डेड भी पाए जाते हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम निकल के आती है। अभी रिसेंटली गल्फ ऑफ मैक्सिको में ऐसी चीज़ें वाटर बॉडी डेड जोन पाई गई हैं। ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। अब चलते हैं नेशनल पार्क की तरफ, जो कल नेशनल पार्क मैंने दिए थे, Buxa tiger reserve, Gorumara tiger reserve और Jaldapara national park, Neora valley national park, Singalila national park, Sundarban national park. तो यहाँ से आप जान सकते हैं ये बहुत फेमस है। ये तो मेरे ख्याल से सभी लोगों को पता होगा कि सुंदरबन नेशनल पार्क कहाँ पे है। तो ये यहाँ पे आपको मालूम होना चाहिए, ये वेस्ट बंगाल में है। ये सारे के सारे नेशनल पार्क एक लिस्ट में मैंने आपको दे दिए। तो यह कहाँ पे है, ये आपके वेस्ट बंगाल में पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज़ की तरफ। तो पीएम यहाँ पे अप्रिसिएट किए हैं इनिशिएटिव को, इनिशिएटिव को कि संसद रसोई का जो स्टार्टिंग किया गया है राजस्थान के टोंक डिस्ट्रिक्ट में, यह एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। इससे लोगों को अच्छी रसोइयाँ मिल सकेंगी और सही रेट पे मिल सकेंगी। पीएम कंडोल किए हैं यहाँ पे किसके मृत्यु को, तो यहाँ पे दुख व्यक्त किए हैं डॉक्टर एन गोपाल कृष्णा। यह एक साइंटिस्ट हैं एन गोपाल कृष्णा, इनकी डेथ पे अपना दुख प्रकट किए हैं। तो याद रखिएगा एन गोपाल कृष्णा कौन है, अगर पूछ लें तो ये एक साइंटिस्ट हैं, क्योंकि क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं। यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ अफेयर्स और यहाँ पे agriculture and farmer welfare Shri Narendra Singh Tomar. तो नरेंद्र सिंह तोमर जो हैं agriculture farmer welfare, farmer welfare minister हैं और नाफेड के साथ यहाँ पे, नाफेड के साथ यहाँ पे मिलके क्या किया गया है, क्या कि लॉन्च किए हैं किस चीज़ को, मिलेट एक्सपीरियंस सेंटर। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसको याद रखिएगा। मिलेट एक्सपीरियंस सेंटर किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो ये नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा लॉन्च किया गया है, याद रखिएगा। और कहाँ पे, तो ये दिल्ली हाट, याद रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट है। और किस चीज़ का यहाँ पे कार्य होगा, तो इसका एम्स उद्देश्य ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा मिलेट के बारे में अवेयरनेस हो और उसके प्रोडक्ट को मार्केट में लाया जाए। आगे बढ़ते हैं, finance and corporate affair minister यहाँ पे निर्मला सीतारमन ने एक बुक लॉन्च किया है जिसका नाम है रिफ्लेक्शंस, और ये किसके द्वारा लिखी गई है, क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस बुक को पूछ सकता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, इसलिए मैंने इसको डाला हुआ है। तो ये बुक लिखा गया है नारायण वागुल के द्वारा, जो कि मुंबई के रहने वाले हैं। ऐसी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, इसलिए मैंने इसको डाला। बहुत अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है कि जो नॉर्थ ईस्ट का पीस और प्रोग्रेस अच्छे से चल रहा है, वो यहाँ पे अपलॉड कर रहे हैं, प्रशंसा कर रहे हैं पीएम नरेंद्र मोदी। तो यहाँ पे जो दिमसा नेशनल लिबरेशन आर्मी थी हमारी, आ, दिमसा दिमसा नेशनल लिबरेशन आर्मी, तो गवर्नमेंट ऑफ आसाम के द्वारा ये लोग पैक्ट किए हैं, एग्रीमेंट कर लिए हैं और एक पीसफुल चीज़ें को आगे बढ़ाने के लिए यहाँ पे एकॉर्ड हुआ है। तो पीसफुल, पीसफुल चीज़ें चलेंगी वहाँ पे, ऐसा चीज़ें चलनी है। ये ग्रुप ऐसी थी तो ये रिबेलियन के रूप में कार्य करती थी कि ये गवर्नमेंट के एंटी में काम करे, लेकिन अभी पीस एकॉर्ड हुई है जिसके कारण यहाँ पे शांति बनती दिख रही है। आगे क्या होता है वो देखेंगे।
अब बातें निकल के आ रही हैं यहाँ पे department of animal husbandry and dairying collaboration with the veterinary council of India to celebrate world veterinary day. तो 2023 में वर्ल्ड वेटरनरी डे कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को वर्ल्ड वेटरनरी डे मनाया जाता है। तो आज क्या है? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल है, ये चीज़ें याद रखिएगा। और किस चीज़ में यहाँ पे एजुकेशन और इस सर्विस को आगे ले जाने की बात करी गई है और डेयरी के हेल्थ की बात करी जा रही है, तो इस चीज़ की यहाँ पे बात है। और थीम ऑफ द डे क्या है? प्रमोटिंग डाइवर्सिटी, इक्विटी और इंक्लूसिवनेस इन वेटरनरी प्रोफेशन। तो इस चीज़ की यहाँ पे बातें चल रही हैं, ध्यान दीजिएगा, ये इसका थीम है जो कि पूछ सकता है आपके एग्जाम में दोनों चीज़। यहाँ पे नेमिस जो है 2021-22 में एक रिलीज किया है रिपोर्ट, और इसकी रिपोर्ट में क्या है तो help enhance competitiveness of Indian manufacturing. तो जो भी इंडियन मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम है उसको हेल्प करेंगे। नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन सर्वे में ये चीज़ें निकाली गई हैं। तो ये जो सर्वे है अंडरटेकन किसके द्वारा किया गया है तो department DST as the government of India यहाँ पे करी है। तो department of science and technology DST जो है इस सर्वे को करी है, याद रखिएगा। तो सर्वे में क्या फाइंडिंग हुई है कि स्टेट और sectors have perform with respect to the manufacturing firms. तो जो भी स्टेट और सेक्टर हैं वो आपस में जो परफॉर्म कर रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स के लिए, ability to produce new product, तो उनके पास एबिलिटी है नया प्रोडक्ट वो मार्केट में ला सकते हैं, बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं, और इनोवेशन इकोसिस्टम की यहाँ पे ज़रूरत है, ऐसी सर्वे में बोली गई है। नेक्स्ट जो tribal affair minister Arjun Munda साहब चार दिन अंडमान के लिए विजिट किए हैं। तो अर्जुन मुंडा साहब यहाँ पे ट्राइबल मिनिस्टर जो हैं चार दिन के लिए अंडमान विजिट किए हैं। तो minister visited the anthropological museum and paid homage to Veer Savarkar in Cellular Jail. तो वीर सावरकर को सेलुलर जेल में बंद कर दिया था, जहाँ पे उनकी मृत्यु हुई थी। तो वहाँ पे सेलुलर जेल में, सेलुलर जेल कहाँ पे है ये आपको मालूम होना चाहिए, अंडमान निकोबार आइलैंड आपके अरे बे ऑफ बंगाल में स्थित है, जिसके कारण वहाँ पे एक म्यूजियम बना है, एंथ्रोपोलॉजिकल म्यूजियम। तो वहाँ पे गए हैं और देखे हैं। वहाँ पे एक और बात आती है, तो वहाँ पे डुंगोंग क्रीक है जो कि लिटिल अंडमान आइलैंड के आसपास है, वहाँ पे कंप्यूटर लैब प्राइमरी स्कूल खोली गई है। तो यहाँ पे चीज़ें याद रखिएगा। और वो किस किस ट्राइब के साथ इंटरेक्ट होंगे, तो ओंग, सिम्पोन, जरवा, ये तीनों ट्राइब कहाँ पाई जाती है, तो अंडमान की ये ट्राइब है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, यहाँ से सारे स्टेट पीसीएस ने क्वेश्चंस बनाए हैं इन ट्राइब से। तो इन ट्राइब से भी मुलाकात करेंगे। और डुगांग क्रीक से अगर क्वेश्चंस UPSC में बनता है तो आपको पता होना चाहिए कि ये क्रीक कहाँ है, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं अभी लोकेशंस में आ गई हैं।
नेक्स्ट बढ़ते हैं एडिटोरियल की तरफ और देखते हैं आज का एडिटोरियल क्या है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। women reservation bill पे बातें चल रही हैं, तो देखेंगे इसकी डिटेलिंग आखिर में women reservation bill है जो पैट्रियार्की को कितना हद तक फेस कर रहा है। पैट्रियार्की क्या होता है फ्रेंड्स और मैट्रियार्की क्या होता है फ्रेंड्स, इसको हम यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ मैं बता दूं, अगर पोटिया पैट्रियार्की की बात मैं करूँ यहाँ पे, तो पैट्रियार्की आप देख सकते हैं, अगर कोई भी पैट्रियार्की वर्सेस मैट्रियार्की मैं तुलना करता हूँ यहाँ पे, तो आप एक चीज़ समझ लाइए, पैट्रियार्की जो है पित्रात्मक सत्ता को दर्शाता है, यानी मेल कैंडिडेट को, और मैट्रियार्की जो है फीमेल कैंडिडेट को मातृत्वात्मक सत्ता को दर्शाता है। तो यहाँ पे जो है मेल लोग डोमिनेट करते हैं, यहाँ पे फीमेल लोग डोमिनेट करते हैं, ऐसी चीज़ें आप मान सकते हैं। दूसरी जो बातें बोली गई हैं इसमें कि पैट्रियार्की सत्ता जब आती है तो कहीं ना कहीं आ, वो अपने मेल वर्ग को ज़्यादा तवज्जो देते हैं, ज़्यादा उनको प्रॉस्पेर रखने के लिए, अपने राइट्स के लिए वो आगे आते हैं मार्केट में, और जिसके कारण ये जो चीज़ें हैं फीमेल वाली ये कहीं ना कहीं छूट जाती हैं अपने चीज़ों को लेके। तो ये पैट्रियार्की और मैट्रियार्की में कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता रहता है। और एक समय था जब सतवाहना डायनेस्टी थी तो यहाँ पे पैट्रियार्की मैट्रियार्की के बीच में कॉन्फ्लिक्ट नहीं था, यहाँ पे मैट्रियार्की सत्ता थी। तो मैट्रियार्की सत्ता सतवाहना डायनेस्टी में थी, वहाँ पे लेडीज़ रूल किया करती थी। और ये पुरानी परंपरा है, कॉन्फ्लिक्ट मेल और फीमेल में चलती रहती हैं, कभी मेल का रूल आता है तो कभी फीमेल का रूल आता है। लेकिन यहाँ पे इस डेमोक्रेटिक कंट्री की बात करी जा रही है तो डेमोक्रेटिक कंट्री में सबको इक्वल राइट है। यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट्स में बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं कि हम किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकते, सबको इक्वल रखना है। ये सारी चीज़ें राइट टू इक्वलिटी में भी बोली गई हैं और जेंडर इक्वलिटी की भी बातें चल रही हैं। तो जेंडर इक्वलिटी की बातें ग्लोबल लेवल पे चल रही हैं, सारी कंट्री अपने अपने देश में अलग अलग तरीके से अपने रिप्रेजेंटेशन को अपने पार्लियामेंट पार्लियामेंट में रख रहे हैं और वुमेन को एम्पावर करने की बात वर्ल्ड में चल रही है। देखते हैं इस आर्टिकल को, तो यहाँ पे पैट्रियार्की की जो ग्लास है वो बहुत हद तक तोड़ने की बात करी गई है कि एक प्रकार से इसको बांध के रखी गई है, जो पचहत्तर साल में चीज़ें चली हैं भारत की आज़ादी के आसपास, जो अमृतकाल महोत्सव मना रहा है उसके बाद भी ऐसी चीज़ें यहाँ पे भारत में चल रही हैं। तो इसको देखने की ज़रूरत है और सही तरीके से तभी ये चीज़ें आगे बढ़ के आएंगी। आफ्टर इंडिपेंडेंस बातें यहाँ पे बोली जा रही हैं, पार्लियामेंट जो है कहीं ना कहीं लैकिंग किया है कि इसमें रिप्रेजेंटेशंस में किसके, वुमेन के, और मात्र चौदह परसेंट सीट ही पार्लियामेंट में वुमेन का अभी रिसेंटली है। तो यह सोचने वाली बात है कि मेल को इतनी सारी सीटें, फीमेल को इतनी ही कम सीटें क्यों मिलती हैं और वुमेन के रिप्रेजेंटेशंस अगर होगी तभी जाके हम 50 परसेंट जनसंख्या को भी सही प्रकार से आगे बढ़ा सकते हैं। अदरवाइज एक 50 परसेंट जनसंख्या छूटेगी और एक 50 परसेंट जनसंख्या आगे बढ़ेगी तो ये कहीं ना कहीं अनबैलेंस सिस्टम निकल के आएगा और जिसके कारण अपने देश का विकास नहीं होगा, ग्लोबली चीज़ें इम्पैक्ट होंगे। ये यहाँ पे चीज़ें बोली जा रही हैं एडिटर के द्वारा। बहुत सारी न्यूमरस फीमेल रिप्रेजेंटेटिव हैं थी हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। जैसे कि बात करी जाए एक डिकेड एगो की, अगर हम बात करी जाए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में तो थी ही, लेकिन अगर एक डिकेड एगो की बात करी जाए तो three of India's largest state जो है भारत की, जैसे कि वेस्ट बंगाल है, तमिलनाडु है, उत्तर प्रदेश है, यहाँ से देखा गया है कि वुमेन की चीफ मिनिस्टर भी हुई हैं। तो वुमेन की चीफ मिनिस्टर हुई हैं, ये बहुत अच्छी बात है। और ये ज़्यादातर वेस्ट बंगाल और तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश में चीज़ें निकल के आई हैं। बात करी जा रही है सुषमा स्वराज जो कि अपोजिशन इन द लोकसभा थी, और सोनिया गांधी जो सर्व करी both as president of the Congress party और चेयरपर्सन ऑफ द यूपीए. तो चेयरपर्सन ऑफ द यूपीए भी सर्व करी एक वुमेन होके, और सुषमा स्वराज भी opposition of the leader in the Lok Sabha ये भी सर्व करी। तो ये अच्छी बात है। और इंडिया अपना पहला फर्स्ट वुमेन जो प्रेसिडेंट के रूप में पाया वो उनका को क्या नाम था, प्रतिभा पाटिल इनका नाम था। ये एक प्राइड की बात है कि कम से कम इस पोस्ट पे हमारे देश के वुमेन भी पहुंची हैं, तो ये अच्छी बात है। जेंडर इक्वलिटी की तरफ कहीं ना कहीं हम बढ़ रहे हैं, लेकिन जो प्रोग्रेस और पेस है काफ़ी स्लो है, उसमें चेंज करने की बात करी गई है। तो यहाँ पे बात बोली जा रही है पैट्रियार्की जो है उसको हम लोग कहीं ना कहीं बदलना पड़ेगा, उस सिस्टम को बदलना पड़ेगा, तभी जाके वुमेन का स्टेटस हमारे लिए एक आइडियल होगा, अदरवाइज प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। आगे वुमेन रिजर्वेशंस की बात करते हुए ये कहा जा रहा है कि प्री इंडिपेंडेंस एरा में ये चीज़ें चली हैं और when 1955 when government appointment committee recommended that 10 प्रतिशत ten percent of the seat in the Lok Sabha और स्टेट असेंबली शुड बी रिजर्व। तो यहाँ पे है देखिए वर्ड, ये मैंडेटरी नहीं है, should be reserve for women. तो 1955 से ही हम चीज़ें चीज़ों के लिए लड़ रहे हैं और अपने पार्लियामेंट में अभी तक चीज़ें ऐसी कुछ नहीं हो पाई हैं। तो यहाँ पे एडिटर बोल रहे हैं। और 1980 की बात करी जाए तो 1980 में ये डिमांड करी जाती है देखकर कि रिजर्वेशंस, जो रिजर्वेशन के लिए डिमांड की एक मोमेंटम बनती है कि हाँ डिमांड करी जाए 1980 में। 55 से लेके हम आते हैं 80 में और 80 से हम पहुंचते हैं 88 में। 88 में क्या बोले रिकमेंडेशन दी जा रही है, 30% सीट जो है all elected body should be reserve for women. तो 88 में ये डिमांड कर दी जाती है कि तीस प्रतिशत जो सीट है इलेक्टेड बॉडीज बॉडीज़ में वो वुमेन के लिए रिजर्व किया जाए। तो रिकमेंडेशन जो है पुनः विचार के लिए जाती है और national policy for empowerment of women जो है वो एडॉप्ट करती है इस चीज़ को 2001 में। तो 2001 में national policy for empowerment of women ये रिकमेंडेशन को एडॉप्ट करती है। अब उसके बाद ये चीज़ें क्या आती हैं तो उन्नीस सौ तिरानवे में पंचायती राज एक्ट जो पास होके आता है वो रिजर्व करता है क्या, 33% of all seats in local government bodies for women, which was a significant step toward women political empowerment. Women का political empowerment, economic empowerment, social empowerment तभी संभव है जब उनको हम समाज में राइट देंगे, उनको अधिकार देंगे, उनको आगे लेके आएंगे। तो उनका जो राइट्स है कहीं ना कहीं तब सही समाज में एक रूप में उनको लेके आएंगे और अपने 50% जनसंख्या को हम जो सीधे छोड़ देते हैं डेवलपमेंट को जो हैम्पर करता है वो भी आगे आएंगी और देश कोई भी तभी तरक्की कर पाएगा। बात करी जा रही है उन्नीस सौ में तो वुमेन की जो है रिजर्वेशन बिल जो है इंट्रोड्यूस करी गई लोकसभा में और bill propose to reserve one third of seats in the Lok Sabha और स्टेट असेंबली फॉर वुमेन। तो वुमेन के लिए लोकसभा और स्टेट असेंबली में वन थर्ड की सीट के लिए यहाँ पे डिमांड करी गई, प्रपोजल रखा गया। जबकि जो अपोजिशन थे 2000 के आसपास वो स्ट्रॉन्ग अपोजिशंस करें पॉलिटिकल पार्टी में, यहाँ पे अपोजिशन हुआ। जाहिर सी बात है कई सारे लोगों को ये चीज़ें नहीं पचती हैं, तो मेल और फीमेल का जो मैं कॉन्फ्लिक्ट बताया वो चीज़ें चलती रहती हैं, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा क्योंकि अपोजिशंस भी यहाँ पे हो रहा है। बात आती है मार्च 9 2010 की, तो बिल जो है अप्रूव्ड हो जाती है राज्यसभा में और ये बिल जब अप्रूव हो जाती है राज्यसभा में तो सोनिया गांधी, सुषमा स्वराज, वृंदा कारेत, सीपीआईएम के ये जो लीडर हैं, ये लोग एक साथ फोटोग्राफ पार्लियामेंट के बाहर खिंचवाते हैं और एक स्माइलिंग फेस एक साथ हाथ हाथ मिला के ये लोग फोटो खिंचवाते हैं और एक इंडिकेशन देते हैं कि हम लोग कहीं ना कहीं इस चीज़ से लड़े हैं और एक इंडिविजुअल पॉलिटिकल एफिलिएशंस नहीं है, ये केवल एक साथ आगे आने की ज़रूरत है, डजेंट मैटर आप किस पॉलिटिकल पार्टी से हैं। तो ये एक बहुत बड़ी इंडिकेशंस है अगर इस तरीके से चीज़ें होती हैं। अपने देश को आगे ले जाना है तो जाहिर सी बात है कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इस तरीके से अगर सोचेगी तभी जाके चीज़ें सही बनेंगी। ये नहीं कि हम प्रो पार्टी हैं तो प्रो पार्टी बनने से केवल पार्टी का बेनिफिट होता है, देश के पीपल का, लोगों का बेनिफिट होना बंद हो जाता है। बात आती है ग्लोबली देखने की, तो क्या वुमेन की पार्टिसिपेशन ग्लोबल लेवल पे बढ़ी है? तो हम लोग देखते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्री जो नॉर्वेजियन कंट्री हैं, इनकी स्ट्रक्चर जो है वुमेन की अच्छी है, इनकी संख्या यहाँ पे अच्छी मानी गई है ग्लोबल। और ये अगर कोई भी वुमेन रूल करती है तो वो अपने पॉलिसी को, अपने स्कीम्स को, इम्प्लीमेंटेशंस को अच्छे से इम्प्लीमेंट करवाती है और उसकी रूलिंग टाइम पीरियड में चीज़ें अच्छी भी डेवलप होती हैं, अच्छे से इम्प्लीमेंट भी होती हैं, ऐसा माना गया है। तो वुमेन एम्पावरमेंट की ज़रूरत है, तभी ये चीज़ें सही होंगी, ऐसा बोला गया है। बात आती है रवांडा की, जो एक डरावनी बातें हैं, जो कि रवांडा अफ्रीकन नेशंस है। यहाँ पे जीनोसाइड होती है और इसको हील किया जाता है इन्हीं के द्वारा। यहाँ पे फीमेल वुमेन निकल के आती हैं लीडर और इसको कहीं ना कहीं बहुत हद तक डील करती हैं। किससे कि ये जो जीनोसाइड होता है रवाना में, उसको भी ये डील करती हुई नज़र आती हैं। तो वुमेन के पास हर प्रकार से आप देख सकते हैं ये टैकल करने के लिए क्षमता ईश्वर ने दी गई है। सबसे बड़ी बात, अगर बात ये बोलूँ कि वुमेन को डील करने के लिए ईश्वर ने कौन सी शक्ति दी गई है, तो वो पेशेंस उनको भर भर के पैकेज में पूरा प्रोवाइड करा गया है। तो पेशेंस जो है सबसे ज़्यादा वुमेन में दी गई है और उनकी आत्मशक्ति इतनी ज़्यादा होती है जो जिसके कारण वो अपने उसको अपना एक प्रकार से बल बना के आगे जीवन में बढ़ती हैं। तो हमें वुमेन की पार्टिसिपेशन को निगलेक्ट नहीं करना चाहिए। वर्ल्ड के बहुत सारे ऐसे लीडर हैं जो टॉप मोस्ट पे वुमेन ही उन कंट्रीज़ में पाई जाती हैं। तो देखिए आपके यूएस में भी वाइस प्रेसिडेंट वुमेन हैं, ये यहाँ पे भारत में भी अभी वाइस प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट कह रहे हैं, सॉरी प्रेसिडेंट वुमेन है। तो हमारी अपनी कंट्री में धीरे धीरे जो प्रोग्रेस कर रही है उसको पेस लाने की ज़रूरत है। और बहुत सारे नॉर्वेजियन कंट्री में भी वुमेन लीडर निकल के आई हैं। ऑस्ट्रेलिया की पीएम सीएम ये लोग भी कई सारे लोग वुमेन निकल के आई हैं। तो ये चीज़ें अच्छी हैं। नॉर्वे भी इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर रहा है 2003 में कि 40 percent of the seat corporate board to be occupied by women. तो ये भी अच्छी बात है, ऐसी चीज़ें निकल के आ रही हैं। आगे क्या कहते हैं, बाबा साहब का ये राय था कि अगर कोई भी कम्युनिटी, कंट्री, कोई भी देश, वर्ल्ड अगर अपने मेजर करना चाहता है डेवलपमेंट को, तो ये देखिए कि वहाँ की वुमेन कितनी प्रोग्रेस कर रही हैं, क्या-क्या अचीव कर रही हैं, उन्हीं के आधार पे आप जज कर सकते हैं कि हाँ वह कंट्री एक डेवलप कंट्री की तरफ जा रही है। तो ये एक बेंचमार्क सेट किए और equality can not wait any longer, ऐसा बोला जा रहा है कि अगर इस चीज़ को चाहिए तो आपको इसको लंबे समय तक पेंडिंग में नहीं रखना है, तभी जाके इक्वल जस्टिस होगी, इक्वलिटी समाज में आएगी और जेंडर इक्वलिटी की बात जो बोली जा रही है तभी जाके संभव हो पाएगी। नेशन जो है फिर भी अपना राष्ट्र जो है स्ट्रगल कर रहा है इस चीज़ को प्रोवाइड करने के लिए, क्या बेसिक कम्युनिटी ही प्रोवाइड करने के लिए कि हेल्थ केयर, एजुकेशंस, ये सारी की सारी जो बेसिक नेसेसिटी हैं उसको हम प्रोवाइड कर लें। इस चीज़ के लिए हम अभी भी लड़ रहे हैं। तो डिग्निफाइड लाइफ ऑफ सिटीजन्स को पाना आवश्यक है और Women take charge of the task of transforming India. तो वुमेन को है अब चार्ज लेने की आवश्यकता आ गई है कि वो इंडिया को एक तरीके से ट्रांसफॉर्म करें, एक नए स्टेज पे लेके जाने के, तभी इंडिया जो है विश्व गुरु की तरफ बढ़ पाएगा, ऐसा बोला जा रहा है। तो women reservation bill can not wait any longer, the bill must be pass. तो ये जो बिल है 33% वाला, ये वुमेन का, ये बिल पास होना चाहिए, इसको राज्यसभा में ही बस पेंडिंग होके नहीं रहना चाहिए, यहाँ से आगे आना चाहिए और ये बिल पास होगा तभी जाके वुमेन को अच्छा रिप्रेजेंटेशन मिलेगा। सारे के सारे इलेक्टोरल बॉडी में, लोकसभा, राज्यसभा और असेंबली इलेक्शन, सारे लोकल बॉडी, अर्बन बॉडी, ये सारे के सारे चीज़ों में तभी जाके मिल पाएंगी। ऐसी चीज़ें यहाँ पे एडिटर के द्वारा बोली गई है। देखते हैं रिसेंटली, अभी रिसेंटली मीटिंग चल रही है एससीओ की, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, जिसमें बातें निकल के आई हैं हमारे राजनाथ सिंह जी की, और इनके काउंटर पार्ट हैं, इन्हीं के समकक्षी बोले जाते हैं, क्या इनका नाम है सेर्गी सोंगू। तो सेर्गी सोंगू रशियन के काउंटर पार्ट हैं, ये भी मिनिस्टर हैं सेर्गी सोंगू। क्या बातें बोली जा रही हैं वो हम देखेंगे। तो हमें फिक्स करना चाहिए अकाउंटेबिलिटी, जिम्मेदारी फिक्स करना चाहिए कि सपोर्टर ऑफ टेररिज्म कौन है। तो सपोर्टर का जो टेररिज्म को सपोर्ट करेगा उसकी जिम्मेदारी तय करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि किसी भी कंट्री में अगर टेररिज्म फैल रहा है तो ये चीज़ें कौन डील करेगा, ये भी एक मुद्दा है। तो ये सीओ में ये बातें उठाई गई हैं और ये टेररिज्म जो है एक प्रकार से खतरा मानी गई है। चाइना के भी साथ भी टॉक हुई है, चाइना के जो चाइनीज डिफेंस मिनिस्टर हैं इनका भी नाम याद रखिएगा, क्वेश्चंस यहाँ से भी बन सकता है, सरगु शोंगू से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो ये रशियन के डिफेंस मिनिस्टर हैं, ये चाइना के डिफेंस मिनिस्टर हैं ली सांगफू। तो याद रखिएगा ये चीज़ें चल रही हैं। नेशंस को टेररिस्ट को कोई जगह नहीं देना चाहिए और किसी भी प्रकार के थ्रेट से यहाँ पे हम तभी <coughs> सॉरी तभी बच सकते हैं। तो ये ऐसी चीज़ें यहाँ पे बोली जा रही हैं, देखते हैं आगे क्या होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट एडिटोरियल की तरफ। यहाँ पे दिल्ली पुलिस रजिस्टर करी है दो एफआईआर रेसलर के केस में। तो रेसलर के केस में यहाँ पे एफआईआर दर्ज होना अब शुरू हुई है, जो कि बहुत सेम की बात है, क्योंकि अगर एफआईआर ही नहीं दर्ज होगा तो केस कैसे बनेगा। तो ये यहीं पे चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, प्राइमरी स्टेज पे ही कोई भी चीज़ अगर देश में, कंट्री में कोई चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है रेसलर के द्वारा, जो भी ओलंपिक रेसलर है, जो भी देश के खिलाड़ी हैं, स्पोर्ट्समैन हैं, वो यहाँ पे president former wrestling federation of India के प्रेसिडेंट को बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ केस है कि वो हरास किए हैं और जिसके कारण यहाँ पे चीज़ें चली हैं। तो FIR will be registered today और सॉलिसिटर जनरल कौन है, तुषार मेहता, क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है। वो appearing for police told the bench of chief justice of India. तो यहाँ पे ये आएंगे और यहाँ पे बताएंगे कि क्या चीज़ें चल रही हैं, ऐसी चीज़ें यहाँ पे निकल के आई हैं।
कपिल सिब्बल का क्या कहना है कि आ, कपिल सिब्बल रेसलर के लिए यहाँ पे लड़ रहे हैं और आए हैं मार्केट में कि क्या बोल रहे हैं ये कि सिक्योरिटी और सेफ्टी जो है हम लोगों के भी बहुत आवश्यक है, हमें टास्क स्पेशल टास्क फोर्स की सेफ्टी दी जाए क्योंकि हमें कहीं ना कहीं खतरा है। तो भूषण जो 40 केस उन पे ऊपर चल रहा है बृजभूषण सिंह का, और उनके ऊपर मर्डर का 302 केस का भी चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें इंडियन पेनल कोड के द्वारा सिब्बल साहब बताए हैं। देखते हैं क्या आगे चलता है। और कहीं ना कहीं पॉलिटिसाइजेशन और क्रिमिनलाइजेशन ये दोनों सेपरेट होना चाहिए और किसी भी प्रकार से क्रिमिनलाइजेशन मिक्स नहीं होना चाहिए विथ पॉलिटिसाइजेशन। तो पॉलिटिक्स के साथ ये चीज़ें मिल जाएंगी तो बहुत हद तक हम लोगों की डेमोक्रेसी डेड होती चली जाएंगी, सिस्टम जो है करप्ट होता चला जाएगा। वही यहाँ पे बात बोली जा रही है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नए एडिटोरियल की तरफ। तो नन टू सून, तो जो है यहाँ पे डिले किया जा रहा है क्या, conveying decision on assent to the bill is constitutionally impermissible. तो ये जो है कॉन्स्टिट्यूशनली इलीगल बातें बोली जा रही हैं यहाँ पे किस चीज़ को, कि अगर कोई भी बिल जो है गवर्नर लंबे समय तक रोक के रखता है तो ये कॉन्स्टिट्यूशनली इलीगल है, उसको या तो आ, पास करना चाहिए या तो उसको कंसेंट देना चाहिए। एसेंट करे, रिटर्न करे बिल और लंबे समय तक कंसीडर के लिए नहीं रखना चाहिए। ये ऐसी चीज़ें डिस्क्रिशनरी पावर में उनको नहीं बोली गई है। तो डिस्क्रिशन का गलत इस्तेमाल करने के चलते यहाँ पे बहुत सारी प्रॉब्लम निकल के आ रही हैं। बेसिकली अभी जो सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे बोल रहा है इस बिल पे कि आप लंबे समय तक डिसीजन को पेंडिंग में नहीं रख सकते। आर्टिकल 200 बहुत न्यूज़ में है, इससे क्वेश्चंस बन सकते हैं, इसलिए आप लोग ध्यान रखिएगा। क्या कहता है कि convey a sense of immediacy in the matter of returning a bill. तो यहाँ पे द एक्सप्रेशन यूज हुआ है एज सुन एज पॉसिबल, ये चीज़ें याद रखिएगा। तो जितना जल्दी हो सके वो बिल को रिटर्न करेंगे, यहाँ पे ऐसी चीज़ें बोली जा रही हैं आर्टिकल 200 में। तो यहाँ पे effective means it should be, तो constitutionally impermissible for governor to hold the bill. तो कॉन्स्टिट्यूशनली जो है लंबे समय तक होल्ड करने के लिए यहाँ पे इलीगल बताया गया है, किसके द्वारा, कोर्ट के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। देखते हैं आगे क्या होता है। और कुछ तीन मुद्दे हैं जिसको क्लेरिफिकेशंस की गई हैं जो एसोसिएटेड हैं आर्टिकल 200 से, जो डील करती हैं एसेंट ऑफ द बिल से। तो क्या है, अब्सेंस ऑफ टाइम लिमिट, जो टाइम लिमिट है वो फिक्स नहीं किया गया है। जो बिल, ये तीन इशू हैं। तो पहला इशू क्या है, absent of time limit for acting the bill, और ये चीज़ें देखी गई हैं। उसके बाद जो आती है scope for reserving the bill for the president reconsideration against the express advice, तो ये दूसरा पॉइंट है। और तीसरा पॉइंट है क्या आता है, claim that governor can kill any bill. तो क्या गवर्नर कोई भी बिल किल कर सकता है डिक्लाइनिंग एसेट, तो अपने एसेंट को डिक्लाइन करके गवर्नर किल कर सकता है कि नहीं, इस चीज़ पे तीन पॉइंट, तीसरा पॉइंट चल रहा है। तो आर्टिकल 163 यहाँ पे न्यूज़ में आ जाता है। आर्टिकल 163, 163 क्या कहता है, तो ये पहली रूल है ये कि गवर्नर फंक्शन करेंगे एड और एडवाइस पे, किसके, कैबिनेट पे।
कैबिनेट के एडवाइस पे गवर्नर फंक्शन करेंगे। आर्टिकल 163 में मेंशन है, क्वेश्चन यहाँ से बने हैं, याद रखिएगा ये चीज़ें। और दूसरी जो बातें बोल रही हैं कि इंक्वायर करने के लिए whether the particular matter fall within their discretion और नॉट, तो ये जो पावर है उनके अंदर आ, उनके लिमिट में है कि नहीं, उनको डिस्क्रिशनरी पावर इस इस चीज़ की दी गई है कि नहीं, ये इसी चीज़ के बारे में बहस चल रही है। आगे जो चीज़ें निकल के आएंगी आपको बताई जाएंगी नेक्स्ट क्या चीज़ें चलती हैं। यहाँ पे टैकलिंग द थ्रेट की बात करी गई है, जो भी न्यूक्लियर डिटरेंस है उस चीज़ की बातें चल रही हैं। यहाँ पे सत्तर साल हो गए हैं यूएस और साउथ कोरिया को एक अलायंस करने के लिए, और सत्रहवीं एनिवर्सरी का सेलिब्रेशन यहाँ पे हुई है। तो साउथ कोरियन के जो प्रेसिडेंट हैं यून सुक यूओल ने not only American Pie song की अपनी अमेरिकन पाई की गाना इन्होंने गाया, और याद रखिएगा ये क्वेश्चंस पूछ सकता है। और सत्रहवां जो है अपना एनिवर्सरी अलायंस ये लोग साउथ कोरिया और यूएस मिलकर सेलिब्रेट किए हैं, और एक कोऑपरेशन एग्रीमेंट भी यहाँ पे साइन हुआ है और जिसको वाशिंगटन डिक्लेरेशन यहाँ पे बोल दिया गया। तो क्या करेंगे, ये प्रोटेक्ट करेंगे कोरियन पेनिनसुला किस चीज़ से, from nuclear attack by the North Korea. तो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया का लोकेशन जाके आप जरूर देखिए। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया ऐसे बाउंड्री क्रिएट करते हैं आपके पैसिफिक ओशियन में, ये पैसिफिक ओशियन में है। और ये जो है हमेशा यहाँ पे जो है किम जोंग उन यहाँ के डिक्टेटर हैं। तो किम जोंग उन क्या करते हैं, कहते हैं कि हम यहाँ पे अमेरिका के ऊपर इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल छोड़ देंगे और चाइना ये जो है साउथ कोरिया के ऊपर भी ये दागने का बात करते रहते हैं। यहाँ पे ऐसी चीज़ें चल रही हैं जो कि इंपॉर्टेंट है और न्यूज़ में आई है। तो वे वाशिंगटन डिक्लेरेशन इसी को रिलेटेड करके अभी न्यूज़ में आया है रिसेंटली, वो याद रखिएगा। वाशिंगटन ये भी कहा है कि remain the sole authority deciding whether or not to carry out nuclear response in any such eventuality. तो यह इनकी सोल अथॉरिटी है कि ये कहाँ कहाँ अपना न्यूक्लियर पावर को लेके आगे जाएंगे। फोर्टी ईयर न्यूक्लियर आर्म्ड सबमरीन ये जो है अभी रिसेंटली चालीस साल की बात जो है बातें करी गई हैं रिसेंटली आपको, ये अपने सबमरीन को, न्यूक्लियर सबमरीन को ले आके साउथ कोरिया के आसपास रखे हैं ताकि उनको प्रोटेक्शंस दी जाए। ऐसी चीज़ें निकल के आ रही हैं। इससे पहले 1991 के आसपास चीज़ें खींच ली गई थी, विड्रॉन फ्रॉम रीजन 1991। तो ये चीज़ें खींच ली गई थी, अभी रिसेंटली ये चीज़ें चल रही हैं। तो याद रखिएगा शिप अपना ले आके न्यूक्लियर सबमरीन वहाँ पे किसके, साउथ कोरिया के आसपास रखी हैं। Trump and North Korean leader Kim Jong Un की जो मीटिंग हुई थी 2018 में, कहाँ पे हुई थी, सिंगापुर। यहाँ से क्वेश्चंस कई सारे स्टेट पीसीएस ने पूछे हैं। तो 2018 में ट्रंप जाके मीटिंग करते हैं डर डर के कि क्या इसकी कैसी सोल्यूशन निकाला जाए, क्या पता ये पागल आदमी कहीं दाग न दे हमको। और इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल एक बार चीज़ें आई तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। वैसे तो अमेरिका के पास बहुत सारी प्रोटेक्शंस हैं, बहुत सारे डिटेक्शंस डिवाइसेस हैं, वो ऊपर ऊपर हवा में ही मार कर देगा, लेकिन फिर भी बहुत सारी कंट्री की जिम्मेदारी एक पावरफुल कंट्री की बन जाती है। यूएस जो कि एक पावरफुल कंट्री अपने आप को मानता है, इस चीज़ को देखते हुए ये हस्तक्षेप करता रहता है। Early year after the North first tested nuclear bomb in 2006, तो जो है नॉर्थ कोरिया 2006 में इस पहला जो है टेस्ट करता है और उसके बाद इसका जो कंसर्न है प्योंगयांग पे पहले नहीं था, बाद में इसका कंसर्न ये साउथ कोरिया की तरफ आती है। तो साउथ कोरिया की राजधानी प्योंगयांग है, ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। और इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का ये इकट्ठा करना नॉर्थ कोरिया शुरू कर देता है। 2006 के बाद से ये इकट्ठा करना नॉर्थ कोरिया शुरू कर देता है, जिसके कारण बहुत सारी प्रॉब्लम निकल के आती है। तो यूएस एंड साउथ कोरिया यहाँ पे और मजबूत होंगे, इनका जो डिक्लेरेशन है उससे और भी ज़्यादा स्ट्रांग होगी। अब इस सिचुएशंस को बहुत हद तक डिस्कलेट करने के लिए बात बोली जा रही है एडिटर के द्वारा, इसको कम किया जाए तभी जाके सिचुएशन ग्राउंड लेवल पे सही हो पाएंगी। कोई भी कंट्री अगर न्यूक्लियर की तरफ जाती है, न्यूक्लियर पावर की तरफ जाती है, वेपन की तरफ जाती है, तो वो कंट्री अपनी सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से उस चीज़ को डेवलप करती है, लेकिन उस चीज़ का कब गलत तरीके से इस्तेमाल हो जाए ये कोई नहीं जानता। पॉलिटिकल सिनेरियो कब बिगड़ जाए ये कोई नहीं जानता। जियो पॉलिटिक्स किसका कब बिगड़ जाए ये कोई नहीं जानता। अभी रिसेंटली अगर बात करी जाए यूएस सॉरी रसिया और यू यूक्रेन की, तो रसिया यूक्रेन में भी अभी न्यूक्लियर पावर कहीं न छिड़ जाए ऐसी भी चीज़ें बातें अभी तक चल रही हैं, क्योंकि ये लंबे समय तक वार खींच गया है। कोई ये भी नहीं जानता था कि ये दस दिन भी वार जाएगा कि नहीं। लेकिन यहाँ पे जो वेस्ट कंट्री सपोर्ट कर रही हैं, arms, ammunitions, money, economy economically support कर रही हैं यूक्रेन को, जिसके कारण यूक्रेन इन सब चीज़ को लेके रसिया से भिड़े हुए अभी तक। तो बहुत सारे आर्म्स, इम्यूनिशन, टैंक्स, गोला बारूद, बहुत सारे व्हीकल यूएस इनको भी रिसेंटली प्रोवाइड किया है, जिसके कारण ये चीज़ें और चल रही हैं। तो यही न्यूक्लियर थ्रेट है, इसी को टैकल करने की बात इस एडिटर साहब यहाँ पे बोल रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो एक इशू आया है, द केरला स्टोरी, एक पिक्चर है जो निकल के आई है, ये भी एक न्यूज़ में आ गई है। इसमें मुस्लिम को यहाँ पे अलग तरीके से रिप्रेजेंट करा गया है। तो ये इंटरनेट पे अपनी चीज़ें निकाली हैं, यहाँ पे ट्रेलर वगैरह आई हैं, जो कि यहाँ पे कल्चर, यहाँ के मिनिस्टर जो हैं साजी चेरियन साहब, इसको बाइकआउट करने की बातें बोली गई हैं। और इसमें ये भी बताया गया है कि जो केरला में रेडिकलाइज सिस्टम चीज़ें चल रही हैं और IS के लोग कैसे रिक्रूट हो रहे हुए हैं अफगानिस्तान में 2016 के आसपास। तो ये चीज़ें चली हैं, लेकिन बीजेपी के कोई भी ऑफिशियल्स यूनिट वहाँ पे इस चीज़ के बारे में कोई रिमार्क अभी नहीं मिली है। ये निकल के आता है क्यों? क्योंकि यहाँ इलेक्शंस होने वाले हैं और देखते हैं वहाँ की इलेक्शंस में क्या चीज़ें होती हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ड्रोन से है, बुलेट को लाया गया। बुलेट ये चलाने वाली रॉयल इनफील्ड की बुलेट नहीं है, गोली बारूद की बातें बोली जा रही हैं और आईईडी की बातें बोली जा रही हैं। पूंछ का जो स्ट्राइक हुआ है वहाँ पे जम्मू कश्मीर की पुलिस ने ये बातें कंफर्म करी हैं। तो जम्मू कश्मीर की पुलिस ये बातें कंफर्म करी हैं कि वहाँ पे एक्सप्लोसिव जो डिवाइसेस लाए गए हैं वो ड्रोन की सहायता से इस पार भारत के, ये पाकिस्तान और ये इंडिया, तो इस पार ड्रोन की सहायता से लाए गए हैं और लोगों की जो हत्या हुई है, बारह पंद्रह लोगों को पकड़ा गया है वहाँ पे, अपने पर्सनल आर्मी पर्सनल की हत्या भी हुई है बहुत सारे लोगों की। तो ड्रोन का इस्तेमाल यहाँ पे आपको UPSC पूछ सकता है कितने सेक्टर्स में होता है। तो जाहिर सी बात है मेडिकल सेक्टर में, ट्रेड के सेक्टर में और किस चीज़ के सेक्टर में, इंटरटेनमेंट के सेक्टर में और एजुकेशन के सेक्टर में और डिलीवरी, सर्विस डिलीवरी के सेक्टर में। तो ड्रोन का अभी जो इस्तेमाल है बहुत व्यापक हो गया है डिफेंस के सेक्टर में और यहाँ पे टेररिस्ट जो है इसका इस्तेमाल अब करना शुरू किए हैं। तो डिफेंस के सेक्टर में हम ड्रोन का इस्तेमाल करते हैं, टेररिस्ट अपना ड्रोन का इस्तेमाल टेरराइजिंग के चक्कर में यहाँ पे करना है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है, प्रॉज कॉन्स लोगों के आने चाहिए आपको, तभी इस चीज़ को रिलेट करके आप समझ पाएंगे। यहाँ पे चाइना जो है सेंड किया है 38 वार प्लेन्स और 6 नेवी वेजल्स कहाँ पे, ताइवान पे। तो जो ताइवान है वो आपके पैसिफिक ओशियंस में स्थित है, वहाँ पे 38 वार प्लेन ये भेजता रहता है और हमेशा डराता रहता है उसको। ये एक सोचने वाली बात है। वर्ल्ड में कहीं ना कहीं अगर पीस रहेगी तो अच्छी बात है, लेकिन चाइना ऐसी कंट्री है जो हर जगह आके अपना पैर फैला देता है और लोगों को कहता है कि ये मेरी जगह है, ये मेरी जगह है, ये मेरी जगह है। और आपकी तीन जगह को अगर वो ऑक्यूपाई करेगा तो कहेगा चलो ये मैं दोनों जगह तुमको दे देता हूँ, ये मेरा जगह है। तो आपको कहीं ना कहीं मानना पड़ेगा, अगर आप वीक कंट्री हैं इकोनॉमिकली तो आपको कहीं ना कहीं उससे कॉम्प्रोमाइज़ किसी न किसी रूप में लोग कर ही लेते हैं। इसलिए उसकी पॉलिसी यहाँ पे चिरकुट वाली जो पॉलिसी है वो देखी जाती है। यहाँ पे देखा जाए तो 11 लोग यहाँ पे मारे गए हैं, 11 लोगों की मृत्यु हो गई है यहाँ पे इंडोनेशियंस में कैप्साइजेज इन द सी। तो जो सीज है वो सी बोट जो है वो पलट गया था, जिसके कारण 11 लोगों की मृत्यु हो गई है, तो याद रखिएगा। 24 Indian crew oil tanker, crew on oil tanker, जो भारतीय लोग थे वो यूएस के जो कोस्ट यूएस का जो वहाँ पे शिप था, इस पे हम लोग थे, इस पे कार्य करते थे, इस पे यहाँ पे थे। तो इन इन लोगों को अभी रिसेंटली सीज किया गया है, जो कि एक इशू बन गया है। अपने भारतीय 24 भारतीय हैं यूएस के ऑयल टैंकर पे, तो यूएस बाउंड ऑयल टैंकर यहाँ पे सीज किया गया है। किसके द्वारा? ईरान के द्वारा। तो यूएस, ईरान और चाइना ये तीनों मिलके एक इशू नया क्रिएट कर रहे हैं। यूएस जो है पहले सैंक्शन करता था ईरान पे, लेकिन इसका सपोर्ट चाइना का आया ईरान को, और ये न्यूक्लियर पावर के लिए यहाँ पे इससे हाथ मिलाने को बेताब है। तो देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। जो बराक ओबामा थे ईरान पे बहुत हद तक अपनी चीज़ों को अच्छे से लेके गए थे, लेकिन अभी यहाँ पे बिडेन साहब और डोनाल्ड ट्रंप जो आए, ये दोनों लोग चीज़ें अलग प्रकार से इस चीज़ को डील की हैं। देखते हैं आगे क्या होता है, इस चीज़ के बारे में न्यूज आएगा तो आपको बताया जाएगा। दो यूएस आर्मी जो हेलीकॉप्टर क्रैश हुई है अलास्का में, तो इसमें से तीन लोगों की मृत्यु हुई है। इनकी आत्मा को शांति दें ईश्वर, ऐसा प्रार्थना है। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है, भारत के लिए बहुत प्राइड की बात है, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इस चीज़ को आप दिमाग में रखिएगा। तो एक ग्लोबल ग्लोब रेस जो है एक होती है, उसमें क्या चीज़ें होती हैं, तो इसमें ऐसी रेस है, बोट की रेसिंग इसको बोली जाती है, कि इसमें बिना रुके आपको पूरे पृथ्वी का चक्कर लगाना पड़ेगा, और ये 1968 से ही चीज़ें शुरू हुई हैं। ऐसी चीज़ें हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, बहुत डेंजरस गेम भी ये माना जाता है। इसमें जो है sailor can not seek help for repair, जो भी इस नाव को चला रहा है वो रिपेयर के लिए सपोर्ट नहीं कर सकता, आपको स्वयं नाव को रिपेयर करना होगा, स्वयं चलाना होगा, और बहुत सारी टेक्नोलॉजी से, बहुत सारे गैजेट से स्वयं को दूर भी रखना होगा, और आपको पृथ्वी का पूरा सरकमफेरेंस करना होगा मैक्सिमम जितना आप कर सकते हैं। और बात बोली जा रही है जो भी मेरिडियन लाइन है, मेरिडियन लाइन को, सारे मेरिडियन लाइन को पृथ्वी की आपको क्रॉस करना पड़ेगा, और जो इक्वेटर है उस इक्वेटर को एटलीस्ट दो बार आपको करना पड़ेगा। तो एटलीस्ट दो बार इक्वेटर को आप क्रॉस करेंगे, ये यहाँ का टर्म्स एंड कंडीशंस है। और दूसरी बात, यहाँ से अब फ्रांस से ये चीज़ें शुरू करी गई थी तो फ्रांस के पोर्ट पे ही चीज़ें आके रुकेंगी। और तीन जो है ग्रेट कोप्स है, जो केप लिविन और केप हॉर्न और केप गुड होप, ये तीनों आपको क्रॉस करना पड़ेगा। इस गेम में ये एक डेंजरस गेम है जिसके कारण यहाँ पे चीज़ें बोली गई हैं। क्या चीज़ अलाउ है इसमें, तो यहाँ पे आपको अलाउ है कि टू वे सैटेलाइट आपको मिलेगी दोनों तरफ से, और शॉर्ट टेक्स्ट यहाँ से आप कर सकते हैं जो कि हेडक्वार्टर से आपको चीज़ें प्राप्त होंगी। और two hand held satellite phone भी मिलेगा up to four short messages के लिए। तो चार शॉर्ट मैसेज आप पर डे भेज सकते हैं, पर डे आप फोर मैसेज भेज सकते हैं। ये ऐसी चीज़ें आपको मिलेंगी और पार्टिसिपेशन के लिए यहाँ पे चीज़ें मिलेंगी। लेकिन आप जीपीएस से जीपीएस जीपीएस का अगर उपयोग करते हैं तो आपको डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा, ऐसी चीज़ें बताई जा रही हैं। तो यहाँ पे क्या नहीं मिलता है आप देख सकते हैं, जीपीएस नहीं मिलता है, चार्ट भी नहीं मिलेगा, इलेक्ट्रॉनिक विंड सिस्टम भी नहीं मिलेगा, इलेक्ट्रॉनिक ऑटो पायलट भी नहीं मिलेगा, इलेक्ट्रॉनिक लॉक, सैटेलाइट फ़ोन, ये सारी चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी। डिजिटल कैमरे नहीं मिलेंगे, कंप्यूटर, सीडी प्लेयर, मॉड के पॉकेट कैलकुलेटर, इलेक्ट्रॉनिक क्लॉक्स, ये सारी चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी और इसका उपयोग आपको नहीं करना है। तो ये एक टफ टास्क है। और कौन जीता है तो अभिलाष, याद रखिएगा ये बात, अभिलाष टोनी। तो अभिलाष टोनी साहब ने इस चीज़ को अभी रिसेंटली कंप्लीट किया है 19 अप्रैल 2023 को। और ये जो चीज़ें थी बहुत डेंजरस मानी जाती हैं और ये चीज़ें गोल्डन ग्लोब रेस जो है ये अपने भारत का नाम यहाँ पे रोशन किए हैं अभिलाष टोनी साहब। इस चीज़ के बारे में आपको मैं यहाँ पे जो न्यूज़ दिया ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। फ्रेंड्स, इस चीज़ का आपसे मेरा विनम्र अपील है, इस अपील को आप ध्यान दें कि जितना से जितना हो सके प्लांटिंग करने का प्रयास करिए, तभी जीवन में आपके और इस पृथ्वी पे हरियाली आ सकती है। ये थे कुछ आज के डिटेलिंग और मैं इस चैनल को आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि इसके जो सब्सक्राइबर होंगे उनको जो भी मैं वीडियोस और current affairs का वीडियोस यहाँ पे डालता हूँ वो आपको आसानी से सबसे पहले अपडेट हो सके। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना नहीं भूलें, तभी जाके इस चीज़ को फीडबैक के रूप में यूट्यूब एक्सेप्ट करता है और इसको इसकी फीडबैक आप देंगे तो एक अच्छा रिजल्ट निकल के आएगा। तो ये मेरा चैनल है, इसको सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। Thank you for watching PURA ACADEMY.